तो नमस्कार, आज है मेरा पहला mini vlog. तो आज मैं किचन में क्या बनाने जा रही हूँ वो आपके साथ शेयर करूँगी। तो मैंने यहाँ पे लिया है हांडवे का आटा, जिसको मैंने छाछ में भिगो दिया था सुबह और शाम को मैं बना रही हूँ Handva. तो Handva और ढोकले का लोट एक ही होता है तो मैंने रेडी आटा लिया था। तो अभी इसके अंदर हम सारे वेजिटेबल ऐड करेंगे। तो मैं सबसे पहले तो वेजिटेबल लाई और मटर थोड़े छिलना बाकी रह गया था तो मैंने सोचा कि अभी मटर छिल लेती हूँ पहले तो। तो सारे मटर पहले तो मैं फोल लूँगी मतलब छिलके निकालूँगी, तब तक तो कियान आ जाता है बाजू में मुझे डिस्टर्ब करने के लिए। और ये हमारा रोज़ का होता है क्योंकि उसको है ना किचन में ही रहना होता है, उसको ऊपर बैठना था तो वो बोला, मम्मा मुझे ऊपर बैठना है तो मैंने तुरंत ही उसको ऊपर बिठा दिया। फिर मैंने बोला कि सबको हेलो करो तो फिर है ना उसने भी हेलो किया आप सब लोगों को। और फिर वो इधर उधर छू रहा था तो मैं है ना मटर को कटर में मैंने डाल दिया था और जैसे ही मैंने कटर करना शुरू किया तो वो कियान को देख उस, उसको भी करना था तो वो <laughs> मेरे साथ चालू हो गया कि मम्मा मुझे करना है। तो देखो कटर में मेरे मटर सारे आधा क्रश हो गए हैं तो वो मैं साइड में रख दूँगी। अगर आपको ऐसे ही पूरे मटर डालने हैं तो वैसे भी आप डाल सकते हो। तो साथ साथ में कियान रहता है तो मुझे बहुत ही मज़ा आता है खाना बनाने के। और अभी मैंने लिया है प्याज, वो भी मैं कटर में डाल रही हूँ, आप छोटा छोटा कट कर सकते हो। कियान बाजू में पैसे देख के वो बोल रहा है कि इतने हैं इतने हैं। तो मैं भी उसके साथ बात करते करते अपना किचन का काम फटाफट करती जा रही हूँ। तो ये है ना प्याज के साथ मैंने लहसुन भी डाल दिया और हरी मिर्च मैं भूल गई थी फ्रिज से निकालना तो मैं गई हरी मिर्च लेने के लिए। तो मैंने तीखी वाली दो मिर्च इसमें डाल दी। दो दो से तीन डाल सकते हो आप अपने हिसाब से, तीखा जैसा भी खाना है। तो देखो इसमें तीनों चीज़ें डाल दी और अभी मैं इसको वापस कटर में क्रश करूँगी। तो वापस कियान ने देख लिया और बोला, मम्मा मुझे करना है। देखो खुद से ही वो करने लगा। उसको बहुत ही मज़ा आ रहा है मेरे साथ ये सारी चीज़ें करने में, उसको बहुत बड़ा मज़ा आता है। तो देखो मैंने भी सिखाया कि कियान ऐसे करते हैं तो उसको भी बहुत मेरे साथ मज़ा आ रहा था। तो चलो अभी मैं कट कर लूँगी धनिया, हरा धनिया जो हम हांडवे के बैटर में डालेंगे। तो Handva का बैटर जो है वो मैंने मतलब चक्की पे है ना ढोकला का आटा मिलता है उसी से ही मैंने बनाया है। तो अभी ये बैटर में हम मटर डाल देंगे, धनिया पा, धनिया पाउडर <laughs> नहीं पर धनिया डालेंगे, हरी पत्ती। और हमने जो ये क्रश करके रखा था, ये देखो इसमें तो मिर्ची रह गई है। तो वापस मुझे इसको क्रश करना पड़ेगा क्योंकि ये कियान ने किया था इसलिए नहीं हुआ है। तो अभी करती कर रही हूँ ना तो वापस कियान देख गया, वापस बोला मुझे करना है, मुझे करना है मम्मा। तो फिर फटाफट मैंने कर दिया ज़ोर ज़ोर से और ये अभी हो गया होगा उसको तो पता नहीं ये इसका खिलौना ही बन चुका है। तो ये अभी हो गया है क्रश, अभी वो डाल देंगे हम बैटर में खोल के। तो ये गया पूरा प्याज, ऑनियन और हरी मिर्च इसके अंदर।
अभी इसके अंदर जाएगा गाजर। तो गाजर मैंने कद्दूकस करके डाला है। इसमें आप अपनी पसंदीदा कोई भी सब्ज़ी मतलब वेजिटेबल ऐड कर सकते हो। बहुत ही अच्छा टेस्ट लगता है। तो अभी आती है मसाले की बारी। तो इसमें मैंने डाला एक चम्मच जितनी शुगर और स्वाद के अनुसार नमक डालूँगी कि नीचे उतर गया है और वापस मेरे पैर के पास कुछ ना कुछ मज़ाक कर रहा है। तो अभी मैंने शक्कर और नमक डाल दी, वापस वो ऊपर बैठ गया है। वो लेमन का जो होता है ना, वो देख के आया है। तो मैंने बेटर टेस्ट किया कि उसमें कुछ कम तो नहीं है ना तो वापस लेमन डालने के लिए ऊपर चढ़ा है। देखो उसको भी वो करना था तो वो वापस आ गया है और मेरे साथ साथ उसको सब कुछ करना रहता है। तो उसका भी क्या टाइम पास होता है और मुझे भी किचन में है ना बोर नहीं होती हूँ मैं क्योंकि कियान मेरे साथ ही बैठा रहता है किचन के ऊपर मतलब प्लेटफॉर्म के ऊपर। तो उसको भी खेल खेल मतलब लगता है कि नहीं मैं खेल रहा हूँ और मुझे बड़ा मज़ा आता है उसके साथ। तो देखो ऐसे ही खेलते खेलते हम दोनों ने बैटर रेडी कर लिया है इसमें लेमन डाल के और अभी बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखो उसका मुँह देखो, जैसे मैं मिक्स कर रही हूँ वो बोल रहा है कि मम्मा देखो ऐसे ऐसे मैं मिक्स हो रहा है। <laughs> उसको बहुत मज़ा आ रहा था। जैसे मैं मिक्स करूँगी देखो उसका सर देखो। <laughs> तो उसको है ना बहुत ही मज़ा आ रहा था। तो बैटर को रख के मैं चली गई थी नीचे, बहुत सारा सामान लेके आई हूँ, सब्ज़ी भी लेके आई हूँ, सूजी सब कुछ लेके आई हूँ और अभी चिराग भी आ गए हैं साथ में ऑफिस से। तो हम हमारा जो बैटर रख के गए थे उसको हम अभी देखेंगे। देखो ये बहुत ही बढ़िया हमने बैटर ढक के रख दिया था। ऐसे, ऐसा नहीं है कि आपको छोड़ देना है, तुरंत भी बना सकते हो। वापस मैंने टेस्ट किया पर बहुत ही बढ़िया है। तो अभी इसके ऊपर हम डालेंगे बेकिंग सोडा। तो मैंने दो चुटकी बेकिंग सोडा डाला है और उसके ऊपर देखो ये विमलास पिकल जो मेरी मम्मी का पिकल हमने बनाया था वो याद आ गया, तो मैंने सोचा आपको दिखा देती हूँ। इसके ऊपर हम डाल देंगे लेमन। मैंने आधा लेमन डाला है, पहले मैंने एक लेमन डाला था, अभी आधा लेमन डाल रही हूँ क्या कि बहुत ही अच्छे से ये फर्मेंटाइल हो जाए। तो अभी बहुत ही अच्छे से मिक्स मिक्स करेंगे और बाद में अभी पैन लगाएंगे। पैन के ऊपर अभी क्या होगा वो धीरे धीरे आपको चलो स्टार्टिंग से दिखाती हूँ कि अभी मेरे हाथ में आ गया है मसाले का डिब्बा, जिसमें हमें, जिसमें से एक ही चीज़ का उपयोग होगा, वो है राई। राई मतलब कि सरसों, पूरा जो ब्लैक वाला सरसों होता है वो, और वाइट तिल, तो दोनों का तड़का लगाएंगे। इसमें लाल मिर्च का भी यूज़ होता है, पर मेरे पास लाल मिर्च नहीं थी तो फिर इस दोनों का ही मैं यूज़ करूँगी। तो गैस मैंने ऑन कर दिया है, तिल और राई दोनों बाहर निकाल लिया है और अभी हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल। इसमें ऑयल है ना थोड़ा ज़्यादा रहता है, पर जो एक्स्ट्रा ऑयल होता है ना वो निकल जाता है, मतलब कि पैन में ही रह जाता है। तो ऑयल को हम होने देते हैं गरम। तो ऑयल गरम हो जाने के तुरंत ही बाद हम इसमें डाल देंगे राई और तिल। तो जैसे ही मैंने तिल डाले ना तो एकदम से फटफट फटफट करके पूरा इतना उड़ा ना कि सब कुछ मेरा आजू बाजू सब बिखर गया मतलब तिल तिल हो गया। और इसके ऊपर मैंने डाल दिया बैटर। दो से ऊपर थोड़ा चम्मच भर के मैंने डाला है और इसको अभी ढक के हम रख देंगे हाई फ्लेम पे। इसी टाइम पे चिराग आए और बोल रहे थे मुझे कि क्या बना रहे हो तुम, क्या बना रही हो, ऐसे पूछ रहे थे। तो देखो ये ढक के मैंने रखा है, तब तक ये सारी जो वेजिटेबल मतलब सारी थैलियाँ साइड में पड़ी है वो मैं नीचे रख देती हूँ, बाद में मैं इसको अलग अलग करके वाइंड अप पूरा कर दूँगी। तो अभी मैंने सब कुछ नीचे रख दिया है और अभी हम हांडवे को चेक करते हैं कि पक गया है कि नहीं पका है। तो देखो इस तरीके से हम पलटाएँगे तो थोड़ा वो टूटने का डर रहेगा। तो पहले तो चारों साइड से हमने निकाल लिया, फिर ऐसे ही मैंने पलटा दिया। तो देखो बहुत ही अच्छे से पलट चुका है और बहुत ही अच्छा पक चुका है। Handva क्या क्रिस्पी रहता है थोड़ा, तो इतना तो जलना ही चाहिए ताकि वो अच्छे से क्रिस्पी हो। तो दूसरी साइड पकने के लिए रख दिया था, वापस हम चेक करेंगे कि वो पक चुका है कि नहीं। तो देखो वापस मैं ऐसे ही पलटाऊंगी तो बहुत ही अच्छी डिज़ाइन आ चुकी है और बहुत ही अच्छा Handva पक चुका है। तो ऐसे देख के ही शायद आपके मुंह में पानी आ रहा होगा। और ये मैंने निकाल लिया है प्लेट में सर्व करने के लिए। और अभी मैं है ना इसको पिज़्ज़ा शेप में काटूंगी। तो क्या आप बच्चों को अगर खाने के लिए देते हो तो ये हेल्दी भी है, क्योंकि इसमें कई सारी दाल भी आती है और चावल आते हैं और वेजिटेबल भी सारे आ जाते हैं। तो बच्चे को आप ऐसे बोल के खिला सकते हो कि ये पिज़्ज़ा है, तो पिज़्ज़ा के नाम पे बच्चे भी खा लेंगे और ये टेस्ट में बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप अपने घर पे ज़रूर ट्राई करना। देखो मैं इस तरीके से काट के फिर सर्व करूँगी। इसके साथ आप केचप, हरी वाली चटनी कुछ भी खा सकते हो। तो आ, मेरा Handva हो गया है रेडी, आप देख सकते हो। और आज का वीडियो का एंड हम यहाँ पे ही करते हैं। Bye bye.